Hey guys, this is Abhilash और आज फाइनली रिलीज हो गई है ae Watan Mere Watan movie और मैं इस मूवी के लिए काफी एक्साइटेड था कुछ रीजंस को लेके। पहला तो पद्म विभूषण उषा मेहता जी के लिए, क्योंकि ये मूवी उन्हीं की जिंदगी पर आधारित है, और दूसरा sara ali khan के लिए कि वो इस रोल को कैसे पुल ऑफ करती है, क्या वो अपने डीवा वाले कैरिकेचर से निकल के एक फ्रीडम फाइटर वाले कैरिकेचर में फिट बैठ पाती है या नहीं। तो इन्हीं सब चीजों के बारे में बात करेंगे आज के रिव्यू में।
आप मुझे जान से मार सकते हैं, पर जिंदा रहते ये रेडियो बंद नहीं होने दूंगी।
तो जैसा कि मैंने कहा कि ये कहानी पद्म विभूषण उषा मेहता जी की है। अब जिन लोगों को नहीं पता उन्हें मैं बता दूं कि ये थी the founder of Congress radio, और कांग्रेस रेडियो वो तरीका था जहां पर फ्रीडम के लिए एक अलग से फ्यूलिंग की जा रही थी, और उस चीज का पूरा श्रेय उषा मेहता जी को ही जाता है। और यही सारी चीज इस मूवी में भी दिखाई गई है। अब जिन चीजों की तारीफ मुझे पहले करनी है मैं पहले कर देता हूँ। देखो, ये मूवी आपको देखने में बहुत अच्छी लगेगी। सिनेमेटोग्राफी ऑन पॉइंट था, कलर ग्रेडियंट्स बहुत अच्छे तरीके से यूज किए हैं, जो सेट्स इन्होंने लगाए हैं वो लाजवाब थे। जो एक नाइनटीन फोर्टीज का एक एनवायरनमेंट आपको देखने को मिलेगा वो भी लाजवाब है। आपको सच में फील होगा कि यार आप उसी टाइम में टाइम ट्रेवल करके पहुंच गए हो। और कुछ कुछ जगहों पर बैकग्राउंड स्कोर अपलिफ्टिंग था।
यह है देश का रेडियो, हिंदुस्तान में कहीं से कहीं पे हिंदुस्तान में।
बट ये स्टोरी बहुत बुरे तरीके से मात खाती है दो जगहों पे। पहला है इस मूवी का स्क्रीन प्ले और दूसरा है sara ali khan की एक्टिंग। सबसे पहले स्क्रीन प्ले की बात करते हैं। अब एक जनरल पेट्रियोटिक मूवी के टेम्पलेट की बात करें तो देखो, थोड़ा सा इंटेंसिटी हो जहां पर कुछ चीजों को देखकर आपके अंदर का देशभक्त या तो जाग उठे या फिर अंग्रेजों के खिलाफ आपका जो खून है वो उबाल मार जाए। जैसे कि सरदार उधम में वो जलियांवाला बाग वाला जो सीन था, वो सीन इतना इंपैक्टफुल था कि उस मोमेंट पे आपको अगर कोई इंग्लैंड वाला मिल जाए तो आप शायद उसको गोली गोली मार दो। मतलब इतना ज्यादा दहशत से भरा हुआ वो सीन था। बट ऐसा इस मूवी में कुछ भी नहीं है। मैं पूरी मूवी में ना बस वेट करता रह गया कि यार अब कुछ होगा, अब कुछ होगा, बट कुछ नहीं होता। और फिर इस मूवी में ना बहुत सारे सीन्स ऐसे थे जो कि बेसलेस थे। जैसे कि इस वाले सीन में ना गांधी जी की सभा चल रही है तो वो सबको ऐसे समझा रहे होते हैं कि भाई आप अपने अंदर के डर से कैसे लड़ सकते हो। फिर सडनली ये लड़की खड़ी हो जाती है और फिर वो सडनली बोलती है कि हम ब्रह्मचारी होने की प्रतिज्ञा लेते हैं, ऐसे हाथ ऊपर करके। I was like अबे अपना दिमाग क्या पान की दुकान पर उधार रख के आई क्या? तो ऐसे सीन से ना ये मूवी भरी पड़ी है। और फिर इस मूवी का जो पूरा डिप डाउन किया है वो है sara ali khan. मैंने अपने पिछले किसी रिव्यू में कहा था कि इन्होंने शायद एक्टिंग क्लासेस ज्वाइन कर ली क्योंकि इनकी एक्टिंग थोड़ी सी अच्छी थी, but sorry I take my words back. उनकी एक्टिंग को न्यूरोमस्कुलर जंक्शन डिजीज हो रखी है और वो कब ठीक होगी I have no idea. और तुम ना खुद देख के फील कर लेना कि इस मूवी का जो फर्स्ट हाफ है वो काफी हद तक संभाला है फहाद के कैरेक्टर ने, जिसे प्ले किया है sparsh srivastav ने, और सेकंड हाफ में ये मूवी संभाली है राम मनोहर लोहिया जी के कैरेक्टर ने, जो कि प्ले किया है emraan hashmi ने। और इन दोनों ने इतना अमेजिंग काम किया है ना कि मैं क्या बताऊं। बट sara ali khan सॉरी नहीं, thank you no.
उसके बाद इस मूवी के जो गाने हैं वो बहुत ज्यादा फ्लैट हैं, जबकि पेट्रियाटिक मूवीज के जो गाने होते हैं वो आपके दिलों में आग लगाने वाले जैसे होते हैं, क्योंकि आपको वो फीलिंग जगानी है कि उस वक्त के स्ट्रगल की वजह से आज का जो हमारा टाइम है, इसी टाइम में मैं ये वीडियो बना के आपको दिखा पा रहा हूं और इसी टाइम में आप लोग ये वीडियो देख रहे हो, तो ये जो टाइम है ये उसी स्ट्रगल की बदौलत है। तो इस मूवी के जो गाने हैं उसमें से ये पूरी चीज गायब थी, सॉरी। बाकी डायरेक्शन के हिसाब से कन्नन अय्यर ने ठीक ठाक सा काम कर लिया है। अब मैं ठीक ठाक भी इसीलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये मूवी अपने मुद्दे से भटकती है, डीरेल होती है और इतने बुरे तरीके से डीरेल होती है कि यार कई बार आप भी सोचोगे कि यार अभी इस चीज की जरूरत नहीं थी मूवी में, ये कहां से घुसेड़ दिया कुछ भी। और ये कुछ बनाए गए कैरेक्टर्स को बहुत अच्छे से यूटिलाइज कर सकते थे। आई I mean mean, जहां तक हिस्ट्री मैंने पढ़ रखी है उस हिसाब से तो बिल्कुल कर सकते थे, बट उस पॉइंट पर भी लोग बस आते हैं और निकल जाते हैं। बाकी ओवरऑल कंक्लूजन में ये ठीक ठाक सी वन टाइम वॉच है, बट इस मूवी से ज्यादा बेटर अगर तुम लोग यूट्यूब पे ही सर्च करके देख लो ना उषा मेहता जी के बारे में, तो वही ज्यादा बेटर होगा। ये मूवी का रिकमेंडेशन मैं नहीं दूंगा किसी को भी। तो ये था मेरा रिव्यू ae watan mere watan movie का। ये वीडियो अगर आपको हेल्पफुल और लॉजिकल लगा तो लाइक और सब्सक्राइब करते हुए जाओ। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट रिव्यू में, तब तक ध्यान रखो अपना। Be awesome, bye bye.